सो फ्रेंट जैसे कि आप देख रहे हो स्क्रीन पर हम कनेक्टेड है हमारे वाइफाइ नेटवक से जिसका नाम सेटलाइट है लेकिन यहाँ पर नो इंटरनेट एक्सेस बता रहा है और अगर हम ब्राउजर पर भी रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर कुछ नहीं आ रहा है औ चल रही है और जेसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मोबाइं इसका रही है सक्षा है और जैसे आप यह most common problem है आज के पिडिएड में आज यह problem बहुत से लोगों का आ रही है तो इसके आज हम 10 solution देखने वाले कि क्या reasons हो सकती है इन problem की और उसे कैसे आप solve कर सकते हो easily आप 10-15 मिट में इस issue को कैसे resolve कर सकते हो different option कैसे कैसे करना है सब कुछ हम इस video में डीटेल में देखने वाले video थोड़ी सी लंबी हो सकती है दोस्तों क्योंके solution दस solution आपको इस वीडियो में पता चलेंगे जो आपके laptop पर इंटरनेक चल रहा है वाइफ के तू उसे solve करेंगे अगर आपके mobile पर चल रहा है करने के लिए आप settings में जाओंगे settings में आपकी जो wifi settings है वहाँ पर आप क्लिक करोंगे और wifi पर जिस wifi network से आप connected हो उस wifi network के right hand side में आपको एक arrow दिखता है या उसी का अगर आप click करते हो तो आपको वहाँ पर IP address शो करेंगा जैसे के यहाँ पर हमारे मोगाइल में आप एड्रस शो कर रहा है 192.168.2.2 यह जो है हमारे मोगाइल को IP address मिला है wifi से और जो gateway address है यह हमारे router का एड्रस है 192.168.2.1 तो mostly अब यही IP address की सीरीज हमारे laptop में होनी चाहिए तो आप यहाँ पर wifi network पर click करोंगे और network and internet setting अगर आपके पास windows 10 है तो network and internet setting पर आप click करोंगे और अगर आप windows 7 यूज कर रहे हो तो network and sharing center का यहाँ पर option आता है उस पर आप click करोंगे तो यहाँ पर जो option आता है जब आप उस पर click करते हो तो आप इस पर आजाओंगे यहाँ पर आपको change adapter option पर click करना है windows 7 में इस side में आपको change adapter option यह network adapter का option बिलता है उस पर आपको click करना है तो आप इस पर आजाते हो यहाँ पर दीखी हमारा यह wifi disconnected बता रहा है यह यह internet जो land connection है यह हमारा disconnected बता रहा है तो हम सबसे पहले आते इस double click करना है यह आप click करके यहाँ properties पर click कर सकते हो तो आपको यहाँ पर IP address शो करता है अब यहाँ पर दीखिए manually IP address डाला हुआ है तो यह जो manually IP address डाला हुआ है इसकी वजह से आपका internet stop हो जाता है किसी reason से यह कुछ काम करने के लिए हम लोग कभी IP address change करते है या कभी कोई software installation मे आपका IP address change हो जाता है system उसे allow कर देता है तो आपका internet बंद हो जाता है तो आपको यहाँ पर obtained automatic IP address पर रखना है और obtained DNS automatic पर रखना है यह option okay कर देंगे आप उसके बाद एक बार close कर देंगे close करने के बाद वापस से आप एक बार उसी wifi network को connect करेंगे और connect करने के बाद आप चे connected हो चुका है और यहां पर internet access का option आ चुका है तो अब हम एक बार देख लेते हमारा यहां पर जो internet है वो start हो चुका है और यहां पर हम एक बार internet की speed भी check कर लेते हैं कि भी speed सही आ रही है यह नहीं आ रही है जो हमें mobile पर मिल रही थी 15-20 Mbps speed वो यहां पर मिल रही है तो यह से के हमें यहां पर मिल रहा था 192.168.1.1 जो के static डाला हुआ था तो अब हम वापस एक बार चेक कर लेते हमारा जो wifi adapter का IP address है status पर क्लिक करना है details पर क्लिक कर रहा है और यहां पर देखिए यह two की series में आगा पहले यहां पर one आ रहा था क्यूंकि वो static हो चुका था IP address और उसे gateway भी नहीं मिल रहा था जो हमारा router का address है उससे connect नहीं हो रहा था इसलिए internet नहीं चल रहा था आपका तो यह सबसे पहला solution है जिससे आपका internet स्टार्ट हो सकता है laptop के उपर अब इसके बाद भी अगर आपका problem नहीं solve होता है तो हम दो number का step यहां पर follow करें दो number का जो troubleshooting step है उसके लिए यहां पर हम चेक करेंगे कि वह प्रॉक्सी सेटिंग जो है आपकी वह ठीक है या नहीं है बहुत से टाइम क्या होता है कि कुछ-कुछ software होते है जो प्रॉक्सी सेटिंग आपके operating system में आपके laptop में automatically configured कर देते हैं या कुछ-कुछ cases में आपको उसे configure कर देते ह लेकिन आपको पता नहीं चलता कि आपने कौन सी सेटिंग चेंज कर दी है कहां पर किये तो उसे उसे solve करने के लिए आपको control panel में जाना है आप simply यहां पर साजबार में control panel टाइप कर सकते हो control panel में आने के बाद आपको यहां पर internet option का इंटरनेट option दिखता है अगर अपको इस तरीकी का view आ रहा है तो आप यहां पर click कर के all control panel item शो करें और यहां पर आपको internet option मिलता है तो आपको इसे disable कर देना है और automatic detect setting पर click कर देना है और ok कर देना है और यह setting पर भी आपको ok कर देना है इसके बाद आप एक बार browser close करे और उसके बाद वापस से आप browser open करे आपका internet work करना start कर देंगा जैसे के यहाँ पर हो चुका है इसके पहले जो error आ रहा था तो यहाँ पर आपका internet अच्छे से work कर रहा है जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर internet सारी website internet की काम कर रही है तो यह method भी आपका issue solve कर सकता है अगर इस method से आपका issue solve नहीं होता है तो आप third step पर जा सकते हो third step की troubleshooting में हमें क्या करना है third step की troubleshooting में इसमें आपको आपकी जो laptop की cache memory होती है जो आपकी IP configurations होती है उन्हें आपको सही करना है तो जो mostly internet काम नहीं करता है उसकी जो reason होती है वो DNS servers होते है या DNS server के IP address होते हैं तो यह सारी problem को solve करने के लिए आपको command prompt के through यह काम करना है तो हम यहाँ पर command prompt open कर लेते हैं हमारे laptop पर तो simply आप search bar में cmd type करे और जो command prompt है उसे आप run as administrator पर click करें या right click करके उसे run as administrator से open करें तो यहाँ पर आपका जो command prompt open होता है वो administrator mode में open होना चाहिए और यहाँ पर अब आपकी जो commands है जो आपको DNS के IP address या DNS को सही करने की जो commands है वो आपको run करना है IP config space forward slash flush DNS यह command यहाँ पर हम run करेंगे जिसकी वज़े से जो आपका DNS के जो servers है जो आपके website को IP address में और IP address को website में resolve करते हैं वो यहाँ पर flush हो जाएंगे और सारे ही delete हो जाएंगे तो यहाँ पर देखिए successfully flush the DNS resolver कैशे तो यह cache memory यहाँ पर जो DNS की cache memory थी हमारे laptop में store वो सारी य storage हो चुकी है so DNS का जो cache वो flash करने के बाद आपका internet आप चेक कर सकते हो आपका internet अगर काम करना start कर देता है तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं करता है तो आप चार नंबर की troubleshooting पर जा सकते हो चार नंबर की troubleshooting में हमको हमारे जो laptop के IP address है वो IP address को हमको renew करना है मतलब जो IP address हमारी laptop पर अभी चल रहा है उसे हमें delete कर देना और नया IP address हमें obtain करना है हमारे router से तो इसके लिए simply दो command आपको run करना है यहां पर IP config space forward slash release पहली command आपके जो पुराने IP address है उसे delete कर देंगी और इस command पर जैसी मैं इंटर प्रेस करूंग और यह command रहोंगी तो यहां पर आप connections are available बता रहा है तो अब हम वापस से हमारा जो IP address से उसे renew करते तो आपको वापस से वही command टाइप करना है उसका जो extension है release वो release की जगा पे हम extension यूज करेंगे renew और इसके बाद हमारा internet automatically यहां पर connect हो जाएंगा जो आप यहां पर right hand side में bottom में आप जो icon देख रहे हो no connect no internet access यह कि यहां पर internet access आ चुका है हमारी laptop ने नया IP address यहां पर obtained कर लिया router से और जो पुराने IP address में अगर कोई problem था तो problem यहां पर resolve हो चुका है तो आपके case में भी यह step help कर सकती है आपका problem यहां पर भी solve हो सकता है अगर नहीं होता है तो तो 5 नंबर की जो troubleshooting है उस पर आप जा सकत हो पांच नंबर की troubleshooting में आपको यह काम करना है कि आपको आपके laptop को किसी और Wi-Fi router से connect करना है आपके घर में कोई दूसरा Wi-Fi router होंगा या आपके कोई पड़ोशी का होंगा या फिर आप आपके mobile के hotspot से उसे connect करके देख सकते हो आप आपके mobile को data पर transfer करे मतलब आपको mobile के Wi- Wi-Fi को बंद मोबाइल पर जो आप Wi-Fi network चला रहे हो उसे बंद कर दे mobile का data आप on करे और उसको आप mobile का hotspot start करके उससे connect करके देखे तो हम यहाँ पर वो step भी करते हैं तो जैसे आप जैसे आप अभी mobile की screen पर देख रहे हो मैं यहाँ पर mobile का Wi-Fi मैंने बंद कर दिया और mobile का data म ने यहाँ पर on कर दिया है और यहाँ पर हम सेटिंग में जाते हैं सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर portable hotspot यहाँ पर हम अन कर देते हैं हमारे mobile का यहाँ पर पोटेबल hotspot जो है हमारे यहाँ पर उसका नाम है mobile hotspot और उसका password है one two three four five six seven eight nine ten तो यहाँ आप देख सकते हो mobile पर yes कर दिए और देख़ तो देखिए यहाँ पर हमारा इंटर इंटरो니다 चल रहा है एं नहीं चल रहा है तो आप देख सकते हों यहाँ पर मोबाईल का सकते हो हाँ हमारे लैप्टॉप पर इंटरोबायल होट सब्था है और यहाँ पर सारी वیबसाइट और यहाँ या आपके laptop में है या कुछ और problem है तो अगर आपका laptop mobile hotspot से है किसी दूसरे router के wifi से connect होता है मतलब जो problem आ रहा है वो आपको आपके router की side से आ रहा है तो आपको आपके router की configuration को एक बार ठीक करना चाहिए आपको आपके router की configuration को reset करना चाहिए अगर आप router को किस तरीके से सही तरीके से configure किया जाता है तो आप हमारा पहले का वीडियो देख सकते हो जिसमें हमने router से related सारी configuration आपको बताई है तो उसे उस वीडियो को देखकर आप आपके router को ठीक तरीके से configure कर सकते हो ताके वो आपके laptop से properly connect हो जाया और internet access आपके laptop पर चल सके अगर इसके बाद भी आपका काम नहीं होता है mobile hotspot से या किसी दूसरे router से भी आपका laptop अगर नहीं connect होता है मतलब problem आपके laptop पर है तो हम next step पर जा सकते हैं छे नंबर की troubleshooting step है वो हम follow कर सकते हैं छे नंबर की troubleshooting में हम हमारे laptop की जितनी भी network की settings है वो सारी settings को reset करेंगे तो वो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं तो अब हम एक बार वापस से हमारे satellite network पर connect हो जाते हैं और mobile hotspot यहाँ पर मैं बंद कर दीता हूँ laptop का network की setting है उसे reset करने के लिए आप 2-3 method यूज़ कर सकते हो जो सबसे simple method है पहले मैं आपको वो बताने वाला हूँ तो सबसे simple method के लिए आप आपके wifi का जो icon है वहाँ पर click करेंगे network and internet setting पर आप click करेंगे तो आपके पास यह page यहाँ पर open हो जाता है तो आप इस page पर आने के बाद आप यहाँ पर search कर सकते हो तो यहाँ पर आप जैसे आपको यहाँ पर network reset का option दीख रहा है आप इस पर जब click करते हो तो यहाँ पर आपको एक option आता है reset now जाओ आप click करते हो तो आपका जो PC है वो restart होता है नेटवर्क रिसेट करने के बाद तो आप यहां पर क्लिक करके आपके नेटवर्क को रिसेट कर सकते हो उसके बाद आपका नेटवर्क जो है उसके बाद आपका लैप्टॉप या पीसी जो है वो एक बार रिस्टार्ट होने के बाद रिस्टार्ट होने के बाद आप वापस से एक बार चेक कर सकते हो अगर आपका problem solve हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है और जब PC आपका restart होंगा तब आपको आपके wifi को connect होने के लिए एक बार आपका password आपको आपसे डालना पड़ेंगा तो आप ध्यान रखे कि आपका password आपको पता हो आपके wifi router का या आप उसे पहले note कर ले या आप network reset करने से पहले उसे एक बार note कर ले कहीं बार आपके password को उसके बाद ही या option आप try करें अगर ये method से आपका काम नहीं होता है तो दूसरा method हम command prompt से use करते हैं command prompt से आप कैसे आपके network को reset कर सकते हों तो यहांपर आपको चार से पाश कमांड द्ध उस direct कर आपक΄ network को reset कर सकते हों तो यहां पर पहली command हम type करेंगे network को reset करने के लिए होंगी listeners विन्टाउक रिशेट तो इस command से क्या होँगा कि आपके जितने भी network adapters है जितने भी वो आपके सारे यहां पर reset हो जाएंगे तो मैं यहां पर इस command को run किया और हो यहां पर successfully reset the windows catalog successfully reset the W tensor catalog जितने भी मतलब यहां पर network के sockets है वो सारे यहां पर reset हो चुक्या और हो यहां पर message लिक दे रहा है you must restart the computer in order to complete the reset तो आप यहां आप के PC को restart कर सकते हो बट आप पूरी कमांड कर ले चार कमांड पाच कमांड और उसके बाद आपके PC को restart करें दूसरी कमांड हम यहाँ पर रन करेंगे करेंगे इसके बाद चौती कमांड हम यहाँ पर रिसेट करेंगे जिसमें हम आई पी वी फोर को को इस्पेशली आई पी वी फोर के जो लॉग्स है वो रिसेट करेंगे तो यह चार कमांड यहाँ पर रन करने के बाद आप आपके लब्लम को रिस्टार्ट करके चेक कर सकते हो आपका प्रब्लम होता है या नहीं होता है तो बहुत अच्छी बात है नहीं होता है तो नेक्स स्टेप की जो सेवे नंबर की ट्रबल शूटिंग है वो आप ट्राय कर सकते हो तो सेवे नंबर की ट्रबल शूटिंग में हम यह PC है, उस पर right click करके manage के option में जा सकते हो, manage के option में जाने के बाद आपको यहाँ पर device manager का option दिखता है, device manager के option में आपको यहाँ पर सारे ही drivers दिखते हैं, तो यहाँ पर जब आप network adapters पर click करते हो, तो यहाँ पर आपको सारे के सारे यहाँ पर driver दिखते हैं, जो network के लिए use हो रह रहे हैं इन डाट केस आपको क्या करना है कि आपको इन ड्राइवर्स को अनिस्टाल करना है अनिस्टाल करने के लिए आप क्या करोंगे अनिस्टाल करने के लिए आपको कोई इंटरनेट की जुरूरत नहीं है आप राइट क्लिक करोंगे अनिस्टाल ड्राइवर्स पर क्लिक करूंगे तो आपको simply इस अनिस्टॉल पर क्लिक कर देना है तो यहां से आपके जो ड्राइवर से वो अनिस्टॉल हो जाते हैं जैसे कि मैं यहां पर क्लिक कर रहा हूँ और यहां से वाइफ़ा के ड्राइवर्स देखिए अनिस्टॉल हो चुके हैं यहां पर अगर आप ड्राइवर से लेकिन इसने automatically यहाँ पर उसे अभी install कर दिया तो आपके case में भी ऐसी ही हो सकता है कि कुछ error की वज़े से आपके जो wifi के driver से वो काम करना बंद कर दिया हो तो जब आप उन्हें install करते हो तो आपका PC Windows 10 अगर है या Windows 7 है तो वो automatically उसकी जो files होती है पुरानी files वहां से setup लोड करके उन drivers का proper version install कर देता है और यहाँ पर देखिए यह wifi यहाँ पर आ चुका है अब मैं वापस एक बार connect करके देख लेता हो कि हमारा जो wifi वो काम कर रहा है यहाँ पर मुझे अभी इसका password लगेंगा तो हम यहाँ पर वापस से उस wifi network को connect हो सकते हैं उसका जो password है वह पासवर्ड हम यहाँ पर डालकर उससे connect हो सकते हैं तो मैंने यहाँ पर मेरे network का password यहाँ पर डाल दिया है और मैं यहाँ पर connect कर रहा हूँ satellite network से return और यहां पर देखिए internet access आ चुका है तो आपके case में भी ये काम कर सकता है अगर नहीं करता है तो आपको इसी में next step आपको ये करना है कि आपको वापस से आपके जो driver से अगर automatically install नहीं होते हैं तो आपको आपके wifi के नए drivers आपको download करना है नए driversから download करने के लिए आप क्या कर सकते हैं आप 아पके mobile पर जो wifi आपका चल रहा है उस wifi को आपको ये use कर सकते हो download करने के लिए आप connection कैसे करोंगे आपके laptop को तो उससे connect करने के लिए आप USB cable use कर सकते हो और USB threatening का जो option है वो use कर सकते हो तो आपको ये USB केबल आपके laptop पे connect करना है और दूसरा जो उसका point है वो आपको आपके mobile पे connect करना है जो आपकी charging केबल होती है जो भी केबल होती है तो आप देख सकते हो मैंने यहां से wifi को disable कर दिया है यहां से wifi disable है, ethernet की cable भी disconnected है लेकिन हमारी laptop पर internet हम चला सकते है तो आपको क्या करना है, जो wifi आपका mobile पर चल रहा है जैसे आप mobile के screen देख रहे हो तो आपको आपके mobile के wifi को use करते हुए USB केबल की मदद से जैसे मैंने यहां पर USB cable connect की है laptop के साथ तो इस cable की मदद से आप आपका जो wifi internet है उसे transfer कर सकते हो आपके laptop पे और उस internet को use करके आप आपके laptop के adapter को update कर सकते हो wifi के drivers को update कर सकते हो तो आपको setting में जाना है, setting में जाने के बाद आपको simply यहां पर search करना है USB threatening, तो USB threatening का option आपको यहां पर मिल जाएंगा जैसे के यहां पर आ चुका है, देखी, USB threatening का option आ गया है यहां पर आप उसे USB threatening के option को enable कर दोंगे तो आपका जो internet है वो start हो जाएंगा, जैसे आप laptop की screen पर देख रहे हो यहां पर USB का यह network connection आ चुका है और यहां पर internet connected बता रहा है तो यह mobile के, mobile के wifi को use करके USB cable पर internet transfer हो रहा है status में आप check कर सकते हो, यहां पर यह totally different network है 192.168.42.98 तो यह mobile के router से हमें internet access मिल रहा है और mobile का router है वो use कर रहा है, जो wifi router का internet है उसे use करके आपको internet दे रहा है तो अगर आपको drivers आपके update करना है, online update करना है तो आप यहां पर simply उस पर click करके update drivers कर सकते हो, और search automatically कर सकते हो तो आपके जो drivers है, वो online update हो जाएंगे जो भी उसकी website है, अगर Dell का laptop है, Dell की website से update हो जाएंगे, HP का है तो HP से हो जाएंगे या अगर आपको update नहीं हो रहा है online drivers तो आप आपके drivers को download करके भी डाल सकते हो, जैसे के मैं यहां पर मेरा जो laptop का model है, मेरा laptop का model Dell वास्टो है, तो मैं यहां पर Dell वास्टो जो भी उसका XYZ model नमबर रहेंगा, Wi-Fi drivers, यहां पर मैं उसे सर्च कर सकता हूँ, और यह drivers आप यहां से download करके आपके laptop में save करके रख सकते हो, manually आपको जब भी जूरत पढ़ती है, तो आप उसे manually update कर सकते हो, जैसे के यहां पे आप आपका, जो भी model होंगा, उसके Wi-Fi के drivers आप यहां से download करके, आपके laptop में save कर के रख सकते हो उसे जब जुरुत पड़ती है जब आप इंस्टॉल कर सकते हो तो यह सारे जिस्से आप आपके Wi-Fi के drivers को update कर सकते हो इसके बाद भी आपका issue solve नहीं होता है तो कहीं न कहीं आपके laptop को जो Wi-Fi card है वो खराब हो सकता है या वो काम नहीं कर रहा है यह भी हो problem है अगर अभी तक सारी step follow करने के बाद अभी तक आपका issue solve नहीं हुआ है तो तो आप आपके अगर laptop का wifi card या wifi का जो unit है वही काम नहीं कर तो उसे confirm करने के लिए आप इस तरह के जो external unit आते हैं जो USB adapter आते है wifi के इस तरह के adapters आप use कर सकते हो तो simply यह एक USB device होता है यह device आप आपके laptop में जब plug कर देते हो तो जैसे के मैं यहां पर इसे plug कर दे रहा हूं मेरे laptop में इस device को मैं यहां पर लगा देता हूं तो आप देख रहे हों यहां पर यह hardware installation का यहां पर आ चुका है तो आप देख रहे हों यहां पर यहां पर दिखा रहा है यह नेटवक आप देख रहे हो तो अगर यह डिवाइस लगाने के बाद आपका Wi-Fi काम कर रहा है मतलब आपके laptop के अंदर का जो Wi-Fi है वो काम नहीं कर रहा है ठीक से तो हम यहां पर वापस से हमारे network को connect करते हैं अपकी बार हम जो connection कर है वो हमारे USB USB adapter से हो रहा है जो हमारे laptop का default Wi-Fi कार्ड है जो laptop के अंदर इंस्टॉल है उससे नहीं हो रहा है तो यहां पर मैं connect करता हूँ वापस से password दालने की जूरत पढ़ेंगी क्योंकि नया Wi-Fi कार्ड है और password दालने के बाद हम next पर क्लिक करेंगे यस कर देंगे और देखते हैं कि यहां पर connection हो चुका है और internet access भी आ चुका है internet की speed हम एक बार यहां पर चेक कर लेंगे कि speed सही-सही मिल रही है या नहीं मिल रही है तो यहां पर जितनी speed हमारे प्लान की है 15-20 Mbps की जो speed है वो speed यहां पर मिल रही है तो sufficient है मतलब यह card हमारा सही तरीके से काम कर रहा है Wi-Fi card तो अगर आपके laptop का Wi-Fi card सही तरीके से नहीं काम कर रहा है और USB adapter अगर आपका सही काम कर रहा है Wi-Fi का तो यहां पर भी आपकी problem solve नहीं होती है तो मतलब आपके जो laptop में problem है वो कुछ ऐसी problem है जो Wi-Fi के driver से उसे ठीक तरीके से काम नहीं करने दे रही है या Wi-Fi के लिए Wi-Fi adapter के लिए Wi-Fi network के लिए जो services काम करती है operating system की वो ठीक से काम Windows 8 कोई भी operating system जो आपकी Windows की है उसे आपको back date पर restore करना है मतलब आगर मान लो आपको problem यह आ रही है पिछले option वाला option open हो जाता है तो यहाँ पर आपका already जो system restore है वह अगर आपको already on है तो आपको यहाँ पर back date के restore points मिल सकते हैं जिसे आप restore कर सकते हो तो यहाँ आप system restore पर click करते हो तो यहाँ आपके सामने option आ जाते है मेरी system पर यह जो है restore point configure नहीं किया हुआ है जिसकी वज़े से यहाँ पर नहीं बता रहा है लेकिन यहाँ पर आपके सामने c drive option आ जाता है उसकी जो date है जिस date पर उसने restore point create किया है उस date का यहाँ पर आपको option आ जाता है आप उस date को select करके यहां next पर click करते हो तो आपका system backdate पर restore हो जाता है और restore होने के बाद आपका system 2-3 बार restart हो सकता है इस process के बीच में और अगर आपके system को restore करते हो मान लो आपने पिछले 7 दिन की 7 दिन पहले की जिट पर आपके system को restore किया है तो उन साथ दिनों के बीच में अगर आपने कोई program अं circuit किया है, कोई program इंस्टॉल किया है, कोई driver इंस्टॉल किया है, कोई application आपने run किया है आपके system पर तो वह अनिस्टॉल हो जाते हैं, आपका data delete नहीं होता, जो data आपने safe किया है, कोई file safe की है वो आपके delete नहीं होता है, जो अपने application और जो programs है उसके अंदर आपके changes होते हैं, और जो settings है आपकी system की उसके अंदर changes होते हैं, जो last date पर आपने restore select किया है, उस date तक उसकी जो भी settings रहेंगे आपकी system की, वो सारी उस date चली जाती है, तो इस troubleshooting को run करने से भी आपका जो wifi का problem है, आपके laptop पर wifi internet काम नहीं कर रहा है, वो आपका solve हो सकता है, इसके बाद भी अगर आपका issue solve नहीं होता है, तो 10 number की troubleshooting है, वो आप try कर सकते हो, अब 10 number की troubleshooting ये है कि अगर आपके इन सारे options को try करने के बाद भी आपक आपका wifi ठीक से काम नहीं कर रहा है, external भी try कर लिया, आपने external USB drive वाला wifi भी try कर लिया है, वो भी नहीं कर रहा है, तो आपको आपके operating system को reinstall करना पड़ेंगा कहीं ना कहीं, आपके operating system में problem है, जिसकी वज़ा से आपके wifi hardware काम नहीं कर रहे है, तो आपको operating system अगर आपके laptop पर reinstall कर मैं, उसके लिए भी हमारा separate video बनाया हुआ है, किस तरीके से आप करोंगे, Windows 7, Windows 10 और bootable pen drive कैसे बनाओंगे, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हो, i-button पर उसका link दिया हुआ है, उसे भी आप चेक कर सकते हो, और उसे देखकर आप आपके laptop का OS reinstall कर सकते हो, नया operating system install कर सकते हो, इन steps को follow करके और इन troubleshooting को follow करके आपका जो wifi का issue है, wifi आपके laptop पर नहीं चल रहा है, mobile पर चल रहा है, वो issue आपका यहाँ पर solve हो जाएंगा, अगर आपका issue solve होता है, कौन सा method आपके लिए काम कर रहा है, वो comment करके जूरूर बता है, अगर आपको problem नहीं solve हो रहा ह है, कोई आपको problem आ रही है, आप वो भी हमें comment करके जुरूर बत, हम उस पर भी आपको solution देने की पूरी-पूरी कोशिश करेंगे, तो अगर वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को like करें, अपने कुछ दोस्तों के साथ share करें, अगर कोई problem आ रही है, कोई solution आप पूछना चाते हो, तो आप comment करके बता सकते हो, Instagram और Facebook पर आप हमें follow कर सकते हो, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी important information update के साथ, तब तक के लिए good day, bye bye, take care.